Hello everyone and welcome to Comfortable Studies. मैं हूं पारुल मैम और आज हम क्लास सेवेंथ की साइंस का lesson number 1 nutrition in plants इसका पार्ट 2 करेंगे। पार्ट 1 का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है, वहाँ से आप देख सकते हैं। और पार्ट थर्ड करने के बाद जब एक नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन आंसर्स के ऊपर भी बनाऊंगी। अगर आप ये सारे वीडियोस देखते हैं तो मैं आपको एश्योर करती हूँ कि साइंस में आपके मार्क्स पूरे ही आएंगे। और आपको कुछ समझ ना आए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं, मैं आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करूँगी। ठीक है, तो हम इस पार्ट में क्या करेंगे, heterotrophic mode of nutrition, ये part. Next is parasites, insectivorous plants and saprotrophs, हम इनके बारे में पढ़ेंगे। क्या क्या, heterotrophic mode of nutrition, parasites, insectivorous plants and saprotrophs. Okay, तो हम स्टार्ट करते हैं nutrition in plants part 2। इसमें आता है heterotrophic मोड। हमने पार्ट फर्स्ट में पढ़ा था autotrophic मोड जिसमें फोटोसिंथेसिस था। अब इसमें आता है heterotrophic मोड। इसमें क्या होता है कि plants which do not have chlorophyll, जिनमें क्लोरोफिल होता ही नहीं है, वो कैसे अपना फूड करते हैं, कहाँ से लेते हैं, तो वो can not synthesize their food by by the process of photosynthesis. तो जिन प्लांट्स में क्लोरोफिल नहीं होता वो अपना फूड सिंथेसाइज नहीं कर सकते। Such plants depend on the food produced by other organisms. ये किसके ऊपर डिपेंड रहते हैं, जो अदर और अदर प्लांट्स होते हैं ये उनके ऊपर डिपेंड करते हैं। So this is heterotrophic mode of nutrition. This is heterotrophic mode of uh, nutrition. और ऐसे प्लांट्स को क्या कहते हैं, heterotrophs. ठीक है, तो वो किस किस टाइप से दूसरे प्लांट से लेते हैं या कैसे दूसरे ऑर्गेनिजम्स के ऊपर डिपेंड करते हैं, ये अब हम आगे पढ़ेंगे। इसमें सबसे पहले दिया है पैरासाइट। पैरासाइट माने पैरा मतलब दूसरे के ऊपर, साइट माने रहना या अपनी जगह बना लेना। तो those plants which depend and flourishes on other plant body are called parasites. ऐसे प्लांट जो कि अपने न्यूट्रिएंट्स को या जो दूसरे प्लांट के ऊपर रहते हैं या उनके ऊपर डिपेंड करते हैं और पनपते हैं, मतलब ग्रो करते हैं दूसरे प्लांट्स के ऊपर, आर कॉल्ड पैरासाइट्स। उन्हें क्या कहते हैं, पैरासाइट्स कहते हैं। They take nourishment from the host plant. Host plant कौन सा होता है, जिस प्लांट पे वो रहते हैं और उसमें से न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब कर लेते हैं, उन्हें क्या कहते हैं, होस्ट प्लांट। तो इनको नरिशमेंट कहाँ से मिलता है, पैरासाइट प्लांट्स को होस्ट प्लांट से मिलता है। इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है कसकटा, या फिर हिंदी में कहते हैं अमरबेल। कसकटा या अमरबेल। ये आप डायग्राम में देखोगे तो आपने जगह जगह अपने आसपास पार्क में जो पेड़ होते हैं उन पे आपने इस तरीके की येलो येलो कलर की वायर, तार, जैसे प्लास्टिक के तार होते हैं, इस तरीके से ये लटकी होती हैं सारे में। आप अब की बार ध्यान से देखना तो आपको ये दिखाई दे जाएंगी, तो आप जान सकते हैं कि देखो ये कौन से टाइप का nutrition ले रहे हैं। ठीक है, आप मुझे बताना, आपने देखा पार्क में आसपास कहीं पेड़ होंगे तो उनके ऊपर ये येलो येलो कलर के तार जैसे लटके होंगे, ये होंगी कसकटा या अमरबेल। तो आप इतना अब नॉलेज में आएगा तो आपको बहुत अच्छा लगेगा जब आप देखोगे, और मुझे कमेंट करके बताना कि आपने देखा, पहचान लिया। तो इसमें एक डेफिनेशन आती है यहाँ पे हॉस्ट। हॉस्ट की भी कई बार एग्जाम में आ जाती है। तो the plant on which parasitic plant climbs is called the host. ऐसा प्लांट जिसके ऊपर पैरासिटिक प्लांट रहता है और अपना नरिशमेंट लेता है उसे हम हॉस्ट प्लांट कहते हैं। ओके, तो अब हम थोड़ा सा यहाँ अमरबेल के बारे में और जान लेते हैं। ये देखो, यहाँ तो अमरबेल ने पूरे पेड़ को ही, अ, कब्जा कर लिया, मतलब जिसके घर में रहा उसी को ही ये नष्ट कर देते हैं कई बार, उसका सारा नरिशमेंट ले लेते हैं। ठीक है, तो अमरबेल और कसकटा हैज़ नो क्लोरोफिल, इसमें क्लोरोफिल नहीं होता। Hence it takes readymade food from the host plant. इसलिए जो दूसरा प्लांट या दूसरा ट्री कोई जो बना रहा होता है नरिशमेंट, जो फूड ले रहा बना रहा होता है, वो इसको सक कर लेते हैं। ठीक है, ये देखो। नेक्स्ट इज इंसेक्टिवोरस प्लांट्स। इसके बारे में आपने पहले पढ़ा है सिक्स क्लास में भी। इंसेक्टिवोरस प्लांट्स वो प्लांट्स जो इंसेक्ट्स को खाते हैं। So there are certain plants which do not get sufficient nutrients from soil, जिन्हें मिट्टी से सफिशिएंट न्यूट्रिएंट नहीं मिल पाते तो वो क्या करते हैं, वो कीड़ों को खाते हैं। कैसे खाते हैं? These insect eating plants are called insectivorous plants. Example है pitcher plant, Venus fly trap and butterwort etcetera. वैसे तो काफ़ी सारे होते हैं पर यही इंपॉर्टेंट है, pitcher plant, Venus fly trap and butterwort. Okay, अब इनके आप पिक्चर्स देख सकते हैं यहाँ पे। ये देखो पहले वाला पिचर प्लांट। पिचर का मतलब क्या होता है? पिचर होता है घड़ा, जो जिसमें हम पानी पीते हैं ना, जिसमें गर्मियों में पानी रखते हैं ठंडा हो जाता है, दैट इज कॉल्ड पिचर। तो ये उसकी शेप का होता है। यहाँ पे देखो ये उसकी शेप का है ना, बिल्कुल घड़े जैसी शेप बनी हुई है। So this is called pitcher plant and this is Venus fly trap. ये क्या होता है यहाँ पे ट्रैप, मतलब देखो इस पे ये पंखी बैठी है, एक फ्लाई बैठी है और ये एकदम से बंद हो गया, तो ये उसको ट्रैप कर लेता है, जकड़ लेता है। और थर्ड है बटरवॉट। यहाँ पे भी ये फ्लावर है, ये वाला, ये क्या होता है जब भी इस पे कोई इंसेक्ट आता है तो ये बंद हो जाते हैं। ठीक है, butterwort, Venus fly trap and pitcher plant. तो क्वेश्चन कैसे आ सकता है, give examples of insectivorous plants, तो आप इनको लिख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आता है पिचर प्लांट। इसकी स्ट्रक्चर कई बार आपको डिफाइन करने के लिए एग्जाम में आ जाती है कि define the structure of any insectivorous plant. तो आप पिचर प्लांट को ड्रॉ कर सकते हैं और आप जो है उसको डिफाइन भी कर सकते हैं। कैसे? द पिचर लाइक और jug like structure is the modified part of leaf. ये जो लीफ होती है ये पत्ती आगे से ही घड़े की तरह से या जग की तरीके से बन जाती है, तो ये मॉडिफाइड लीफ होती है। ये जो स्ट्रक्चर होती है this is a modified part of a leaf. पत्ती का ही एक मॉडिफाइड फॉर्म होता है। The apex of the leaf forms a lid. तो पत्ती का जो ऊपर का पार्ट होता है वो एक ढक्कन की तरह बन जाता है, which can open and close. When any insect sits at this plant, the lid gets closed and the hair like structure inside the pitcher traps it and gets digested with the digestive juices. तो मैं अब आपको और अच्छे से समझा दे रही हूँ कि इसमें क्या है कि सपोज ये आपका वीनस फ्लाई ट्रैप है, ठीक है, तो इसमें यहाँ पे एक ढक्कन के तरीके से लगा होता है पत्ती का ही, ठीक है। तो अब इसमें क्या होता है कि ये ओपन होता है, जैसे ही कोई इंसेक्ट आता है तो ये ढक्कन बंद हो जाता है। तो इंसेक्ट कहाँ पे रह जाता है, यहाँ पे। यहाँ पे बहुत लंबे लंबे फाइबर या हेयर लाइक स्ट्रक्चर होती हैं जिनमें कि वो इंसेक्ट फंस जाता है। और इसी पिचर के अंदर डाइजेस्टिव जूसेस होते हैं जिससे कि वो इंसेक्ट जो है वो डाइजेस्ट हो जाता है, मतलब वो गल जाता है और उसकी डेथ हो जाती है और वो उसे उसके न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब कर लेता है। ठीक है, I hope आपको समझ आ रहा होगा। अगर कुछ मेरा समझाने में प्रॉब्लम लगे तो मुझे प्लीज़ आप कमेंट करके बता देना। नेक्स्ट है सेप्रोट्रॉफ्स। ये कौन सा मोड है? Saprotrophs are organisms that can obtain nutrition from dead and decaying organic matter. अब देखो ये देखने में तो आपको टफ लग रहा होगा कि पता नहीं ये क्या चीज़ है, लेकिन अब आप देखो कई बार हमने कहीं पुरानी जगहों में हमारे जहाँ सामान इकट्ठा होता है वहाँ पे लकड़ी वगैरह पुरानी टूटी फूटी या कोई और सामान जैसे पड़ा होता है, या हमारे टिफ़िन में भी कई बार लंच बॉक्स में रोटी या ब्रेड रखी रह जाती है, हम बैग में ही छोड़ के भूल जाते हैं। जब हम खोलते हैं तो उसमें कुछ ग्रीन ग्रीन देखो इस टाइप का दिखाई देता है, देखा है ना सबने, पक्का श्योरली किया होगा ये काम। तो फिर हम मम्मी से छुपाते भी हैं उनको, है ना। तो इसमें क्या होता है कि वो ग्रीन ग्रीन सी जो चीज़ होती हैं वो ही क्या होती हैं जो डेड और डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर पर बैठकर अपना nutrition लेती हैं, वो होते हैं सेप्रोट्रॉफ्स। वो हमें देखने से तो ग्रीन ग्रीन ऐसा दिखाई देता है, लेकिन एक्चुअली में वो ऐसे छोटे छोटे से स्ट्रक्चर होती हैं जो कि माइक्रोस्कोप से देखने के बाद ही हमें पता चलती हैं। ठीक है, तो क्या होता है, saprotrophs are organisms that obtain nutrition from dead and decaying. जो ख़राब सड़ी हुई चीज़ें या डेड चीज़ें होती हैं उन पे वो ग्रो करते हैं और उनसे nutrition लेते हैं। एग्जाम्पल क्या है, फंजाई एंड सम बैक्टीरियाज। कुछ बैक्टीरियाज ऐसे होते हैं और फंजाई होती हैं। और एक इसका और एग्जाम्पल है ये, ये पहचाना, ये अम्ब्रेला लाइक स्ट्रक्चर क्या चीज़ है, this is mushroom. This is mushroom. ये तो हमने हर जगह देखा है, बारिश के दिनों में आपने देखा होगा अम्ब्रेला अम्ब्रेला छोटे से, जिन्हें हम तोड़ के देखते भी हैं, हम खेलते हैं उनके साथ में। तो ये जो सड़कों पे हो जाते हैं वो तो थोड़ा पॉइजनस हो सकते हैं, लेकिन मार्केट में मशरूम खाने के लिए भी मिलते हैं, वो ग्रो किए जाते हैं, वो होते हैं खाने के लिए। और जो इधर उधर सड़क पे होते हैं उनको नहीं हमें खाना चाहिए, वो पॉइजनस हो सकते हैं। ठीक है, ये देखो mushroom and fungi growing on bread. ठीक है, and mushroom. ये किस चीज़ का एग्जाम्पल है? सेप्रोट्रॉफ्स, ठीक है। तो fungi also grow on pickles, अचार भी कई बार ख़राब हो जाता है। लेदर, हमारा जो लेदर के शूज़ होते हैं या हमारे पर्स होते हैं उन पर वाइट वाइट सा ग्रीन ग्रीन सा कुछ जम जाता है, वो भी फंजाई ही होता है। एंड क्लोथ्स एटसेट्रा, भीगे हुए कपड़े कहीं रखे हों उनमें भी, ठीक है। Fungal spores are present all over in the air. अब एक क्वेश्चन होता है कि ये फंजाई कहाँ से लग जाता है? जब हमारा टिफ़िन बंद था तो फिर कैसे लग गया ये, कहाँ से आए इसके जो स्पोर्स थे वो कहाँ से आए? तो एक्चुअली होता क्या है कि एयर में, एटमॉस्फेयर में जो फंगल स्पोर्स होते हैं ये बहुत बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में चारों तरफ फैले होते हैं। इन हवा में है तो इट मीन्स कि अगर हमने लंच बॉक्स बंद किया है तो उसके अंदर स्पोर्स हैं और उसको मॉइस्चर मिलती है और गर्मी मिलती है, तो जिससे कि वो डेवलप कर जाते हैं, ग्रो कर जाते हैं और हमारे खाने को या हमारे किसी भी सामान को ख़राब कर देते हैं। Next is symbiosis. Symbiosis का मतलब होता है मिलजुल कर रहना। तो इसमें यही होता है, some organisms live together and share their shelter and nutrients. इसमें क्या होता है कि जो न्यूट्री जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो एक दूसरे से, उससे वो कुछ लेता है और उससे वो कुछ लेता है, दोनों मिलजुल के रहते हैं और एक दूसरे के संग क्या शेयर करते हैं, शेल्टर यानी रहने की जगह और nutrients. This relationship is called symbiosis. ठीक है, इसका एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल बहुत ज़रूरी है हर चीज़ का। कुछ फंजाई ऐसे होते हैं जो कि रूट्स के अंदर रहते हैं। तो ये जो फंजाई होते हैं रूट्स के अंदर रहते हैं, तो रूट्स में से वो न्यूट्रिएंट या अपने लिए जो भी कोई डिज़ायरेबल चीज़ होती है वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं और इन रिटर्न रूट्स को भी वो जो देना है, जैसे वाटर की क्वांटिटी या कुछ ऐसी चीज़ें जो नीड की हैं वो उनको प्रोवाइड कराते हैं। इसका बहुत इंपॉर्टेंट दूसरा एग्जाम्पल है algae and fungus live together called lichens. ये बहुत ज़रूरी है, आप देख लो यहाँ पे लाइकेंस के बारे में बहुत एग्जाम्स में पूछा जाता है और लाइकेंस का बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप ये देख लीजिए, algae and fungi live together called lichens. ये देखो यहाँ पे एल्गी भी है, एल्गी जो है वो ग्रीन कलर की होती है और वो क्लोरोफिल होता है उसके अंदर, तो वो फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से फूड बना लेते हैं, लेकिन फंगस में नहीं होता। तो फंगस का एक दूसरे के ये कोलैबोरेशन में रहते हैं, वो उसको प्रोवाइड कराता है एल्गी फंगस को और फंगस एल्गी को, जिससे क्या होता है कि वो दोनों ही अच्छे से नरिशमेंट लेते रहते हैं। इस पूरे कलेक्टिव को क्या कहते हैं, लाइकेंस। दोनों के कलेक्शन को क्या कहते हैं, लाइकेंस। ठीक है, आई होप आपको मेरा पढ़ाना अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरे पढ़ाने से समझ आता है और आपको ये लगता है कि हाँ आप मेरे कराने से अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हैं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि आपको आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन भी मिल सके। So happy learning, bye bye.